हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market क्लासेस इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स एंड उनसे जुड़े हुई इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहले शुरुआत यहाँ पे करेंगे ईजी ट्रिप प्लानर। बहुत ही कमाल का धमाकेदार मल्टीबैगर ये साबित यहाँ पे हो चुका है। मल्टीपल टाइम्स रीजन भी बताए थे। एंड अभी अगर हम लोग बात करें तो ये कंपनी सिक्सटी सेवन रुपीज़ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इसके पीछे का रीजन है bonus plus split corporate action देखने को मिला। इसके पहले भी कंपनी ने एक बार हम लोग को कॉर्पोरेट एक्शन यहाँ पे दिया था, तो इसी के चलते ये स्टॉक हम लोग को इस लेवल पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हाँ, थोड़ा सा गूगल के ऊपर अगर हम लोग बात करें, चार्ट पैटर्न अपडेट नहीं हुआ है। अगर आप छः महीने का डेटा देखोगे तो ऐसे लगेगा कि 85% स्टॉक क्रैश है, तो ऐसा बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं, थोड़ा टाइम लगता है, उसके बाद ये एक बार अपडेट हो जाएगा तो सारी चीज़ें हम लोग को क्लियर कट देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें, ईजी ट्रिप प्लानर का बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिला है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, थोड़ा लॉजिक के साथ अगर आप यहाँ पे चलोगे तो इनका बिजनेस मॉडल क्या था, इनका बिजनेस मॉडल मतलब किससे रिलेटेड है, तो देखा गया तो जो ट्रैवलिंग से रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ पे रहती है, ट्रिप से रिलेटेड सारी चीज़ें देखने को मिलती है। एंड कोविड के वक्त तो हम लोगों ने देखा था कि इनका जो बिजनेस है वो थोड़ा सा मंदा हो चुका था, बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है। एंड जैसे ही सारी चीज़ें अनलॉक यहाँ पे हो गई, उसके बाद तो यहाँ पे तेज़ी आना एक लाजमी सी बात थी, इसलिए ये सारी चीज़ें ऑलरेडी मैंने यहाँ पे कवर की थी। अभी आप मेरा पुराना वीडियो देखोगे, वहाँ पे वो शेयर का प्राइस आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि तभी बोनस स्प्लिट नहीं हुआ था। सो अभी ये स्टॉक हम लोग को बहुत नीचे एंड सस्ते दाम में देखने को मिल रहा है। अगेन कहना चाहूँगा, सिर्फ तेज़ी देखकर निवेश नहीं करना है, आपको बिजनेस समझ में आता है देन गो फॉर इट. क्योंकि अगर हम लोग बात करें पिछले पाँच दिन में ये थोड़ा सा प्रॉपर चार्ट पैटर्न नहीं है, अगेन कहना चाहूँगा ये अपडेट हो जाएगा। अगर देखा गया तो पिछले दो तीन दिन में ही ये कंपनी लगभग चालीस परसेंट यहाँ पे भागा था, तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इस कंपनी ने यहाँ पे शॉर्ट टर्म में भी कमा के यहाँ पे दिया है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे फिनो पेमेंट बैंक से related. Yes, Fino payment bank भी अगर देखेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी दिखा रहा है। आज कितना है, लगभग साढ़े बारह टक्का। पाँच दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो देखा गया तो बेसिकली पाँच दिन के लिए फोर्टी परसेंट बोला जा रहा है, बट ये पिछले दो तीन दिन में ही इतना हम लोग को भागते हुए देखने को मिला है। सो इसके पीछे का रीज़न क्या है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे बड़ी बाइंग होते हुए देखने को मिली है। Fino payment bank zoom thirty six percent in two days as Capri Global buy one point three million shares. So उन्होंने शेयर्स यहाँ पे खरीदे, आपको बताया बड़े बड़े ब्लॉक डील, बल्क डील्स यहाँ पे होते रहते हैं। प्लस उसी के साथ साथ कि अगर हम लोग बात करें, उन्होंने यहाँ पे जो सारी चीज़ें यहाँ पे की है वाया ओपन मार्केट डील्स के साथ हम लोग को ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली है। सो यहाँ पे कभी भी ओपन मार्केट से रिलेटेड अभी इतनी बड़ी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलेगी बाइंग से रिलेटेड, तो जो भी शेयर प्राइस यहाँ पे चलता है उसी के ऊपर वो खरीदने की कोशिश यहाँ पे करते हैं। तो बाजार इस चीज़ को अच्छा खासा ये मतलब इस न्यूज़ को अच्छा यहाँ पे कंसिडर करता है। ओवरऑल देखा गया तो कंपनी टॉप लेवल से आज भी इतने गजब के तेज़ी के बाद 52% यहाँ पे डाउन है। हालांकि यहाँ पे कोई स्टॉक अच्छा मतलब 52% प्लस है या फिर माइनस है, उसके चलते हम लोगों ने डिसीजन नहीं लेना होता है। कंपनी का ओवरऑल बिजनेस मॉडल को आप लोगों ने समझना होता है। सो फी, फिनो पेमेंट बैंक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, मैं थोड़ा सा ऐसे जो रिस्की बिजनेस होते हैं उससे थोड़ा सा मैं दूर रहने के मतलब, मतलब मैं पर्सनली थोड़ा दूर रहता हूँ। बाकी आप चाहो तो इसको स्टडी पर्पस के लिए कंसिडर यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे सिमिलर वे Paytm, जैसे ही यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विसेज से रिलेटेड जो मैक्वेरी की रिपोर्ट सामने आई है, तब से लेके Paytm के जो ऑलरेडी जो दुख है वो अब बढ़ते ही जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड आज के दिन भी ढाई परसेंट की गिरावट फिलहाल तो हम लोग को Paytm में देखने को मिला है। अभी इतनी ज़बरदस्त गिरावट होती है ना, अगर आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे कितना हुआ है, सेवेंटी वन परसेंट की गिरावट। सो इस गिरावट के बाद एक ज़बरदस्त तेज़ी आएगी आएगी, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेट कैट बाउंस। यस, मतलब इतना गिरा है ना तो एक आएगा ही, ज़बरदस्त तेजी आएगा, पंद्रह बीस या फिर मतलब बोलते हैं ना अपर सर्किट भी लग सकता है, ऐसी चीज़ें हो सकती है, बट उसके ट्रैप में नहीं आना है। ये मैं आपको ऑलरेडी एडवांस में बता के यहाँ पे रख रहा हूँ। बिजनेस के हिसाब से देखा गया तो इनका बिजनेस बहुत ही खराब सिचुएशन से चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड वर्स्ट पार्ट ये है कि जिन्होंने ये प्लान किया था कि भविष्य में हम लोग ये चीज़ें करेंगे, इंश्योरेंस सेक्टर में डिजिटली पेमेंट से रिलेटेड हम लोग आगे यहाँ पे आएंगे, उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें एएमसी से रिलेटेड, मतलब ये सारी प्लानिंग से रिलेटेड जो डिजिटली चीज़ें ये करने वाले थे, इसके लिए वो मार्केट कैप्चर कर रहे थे, उसमें अभी हम लोग को जेएफएस की एंट्री देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो डेफिनेटली जेएफएस के पास बहुत ज़्यादा कस्टमर बेस भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। रिलायंस है, आप सब लोगों को पता है, उनका रिटेल का बिजनेस है, जियो का बिजनेस है, एक मैसेज करेंगे तो सबके पास यहाँ पे चला जाएगा। एंड उसमें से पाँच दस परसेंट ने भी उनकी अगर सर्विसेज लेने के लिए अगर वो रेडी हो गए तो Paytm बहुत ही पीछे रह जाएगा। तो इसी फियर के चलते, फियर फैक्टर के चलते Paytm में हम लोग को गिरावट देखने को मिली है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे YES BANK, YES BANK से रिलेटेड ऑलरेडी मैंने कल के दिन एक डिटेल वीडियो बनाया, बहुत सारे लोगों को वो वीडियो पसंद भी आया है। मैं आपको बताना चाहूँगा स्टॉक मार्केट क्लासेस इस चैनल के ऊपर यूजुअली सैटरडे के दिन वीडियो आता है, बट आप देख सकते हैं, ये देखिए कल के दिन ये वीडियो बनाया था, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी नई चीज़ें सीखने को मिले लोगों को। तो इस वीडियो का लिंक मैंने ऊपर आई बटन पे दिया, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है मस्ट वॉच वीडियो है दोस्तों, इसको बिल्कुल भी इग्नोर मत कर लेना। तो आपके जितने भी YES BANK से रिलेटेड डाउट है वो उस वीडियो में कवर और ऑलरेडी यहाँ पे कर दिए, तो जरूर आप इस वीडियो को क-, मतलब स्टडी कर लेना, आप सारी चीज़ें समझ में आपको आ जाएगी। Then बात करेंगे HAPPIEST MINDS. सो आज कितना गिरा है, ठीक है दो परसेंट गिरा है, प्लस माइनस यहाँ पे चलता रहता है, तो इससे आप लोगों ने कोई भी ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, ये तो मतलब डेली बेसिस की सारी चीज़ें नॉर्मली रूटीन रहता है, वैसे चलते रहती है। आज दो परसेंट गिरा है, कल भी शायद से गिर जाएगा या फिर तेज़ी आएगी। ये एक ट्रेडिंग एक्टिविटी रहती है जो कि ट्रेडर्स यहाँ पे करते रहते हैं। इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया है। Similar way LTI Mindtree नाम अभी यहाँ पे चेंज भी होते हुए देखने को मिला, कल से हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था। मैंने ऑलरेडी मल्टीपल टाइम्स आप लोगों को सारे डाउट्स आप लोगों को क्लियर करके रखे हुए हैं कि आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। इवन दो अगर आपके पास सबसे लोएस्ट शेयर भी रहेगा एंड अगर आप उस फ्रीक्वेंसी में नहीं आते हैं जिस रेशो में उन्होंने सारी चीज़ें दी है, तो भी आप लोगों के अकाउंट में वो पैसा क्रेडिट हो जाएगा। हाँ, एक शर्त होती है कि टाइम लगता है, आपका एक रुपया भी इधर उधर बिल्कुल भी नहीं होगा, टाइम लगेगा, इतना मैं आप लोगों को कह सकता हूँ। आप सोच के देखिए पूरे भारत में ये सारी चीज़ें हम लोग को मतलब कंपनीज को पैसा वो डिस्ट्रीब्यूट करना है जो फ्रैक्शंस में आता है, तो उसके लिए टाइम ज़रूर यहाँ पे लगता है। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, एल एन टी माइंडट्री अभी इनके मर्जर के बाद हम लोग ज़रूर कह सकते हैं ये बहुत बड़ी कंपनी अभी हम लोग को बनती हुई देखने को मिली है। एंड जो बड़े दिग्गज IT companies देखने को मिलते थे, टीसीएस की बात करें, Infosys, WIPRO, HCL Tech and Tech Mahindra, तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि टेक महिंद्रा के करीब अभी ये कंपनी जाते हुए देखने को मिल चुकी है। साइज बहुत बड़ा हो चुका है, सो अभी हम लोग जरूर कह सकते हैं कि टेक महिंद्रा को अच्छा खासा कॉम्पिटिटर, बाकी के को भी कॉम्पिटिटर ही है, बट टेक महिंद्रा को पहले ये बहुत ही अच्छी खासी अभी टक्कर दे सकता है, क्योंकि बड़ा जब आपका ऑर्डर बुक यहाँ पे हो जाता है, आपकी कंपनी की साइज जब बढ़ जाती है तो बड़े-बड़े क्लाइंट्स भी मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ जाते हैं। सो ज़रूर LTI माइंडट्री इस कंपनी के ऊपर फोकस रख लेना। ये सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी कि कब इनको सबसे बड़ा एक और यहाँ पे ऑर्डर मिलता है इनके साइज़ के वजह से, इनके मर्जर के वजह से, जिसके कारण सिनर्जी क्रिएट हुई है, तो बाजार उसको ज़रूर रिवॉर्ड करेगा। तो ये आपके रडार के ऊपर रहना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, यस वापस पॉपुलर स्टॉक हमेशा की तरह, कल भी मैंने आप लोगों को फॉर्मूला बता के रखा हुआ था, 250 दिन, यस 230 दिन एंड 20 दिन। तो ये 20 दिन आप यहाँ पे एंजॉय कर रहे हो। जिन्होंने यहाँ पे पहले से निवेश करके रखा था, मैं उनकी यहाँ पे बात कर रहा हूँ। अभी भागते हुए ट्रेन में अगर आप चढ़ोगे, अगर आपका लक अच्छा हुआ तो ठीक है, आपको अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे, बट मतलब कभी भी अगर गिरावट हो गई तो अगेन आप वो फील करोगे कि मैं अटक गया करके। कंपनी बहुत फैंटेस्टिक है, बीच में बारह रुपये तक ये स्टॉक नीचे गया था, वहाँ तक हम लोगों ने देखा है उन्नीस रुपये का वीडियो मिलेगा, बीस का मिलेगा, पच्चीस का मिलेगा, तीस का मिलेगा, इतने बार मल्टीपल टाइम्स इससे रिलेटेड वीडियोस यहाँ पे ऑलरेडी मैंने बना के यहाँ पे रखे हुए थे। सो RVNL की बात करें, आज के दिन भी आप देख सकते हो पाँच साढ़े पाँच परसेंट की अच्छी तेजी देखने को मिली है। एंड अगेन कहना चाहूँगा, एग्रीगेट रिटर्न्स आप लोगों ने देखने चाहिए। एग्रीगेट रिटर्न मतलब ये देखिए 240% के रिटर्न, ये होते हैं लॉन्ग टर्म के रिटर्न्स, एंड वो भी कब से, 2019 से, 2019 के बाद 2020, फिर 21, फिर 2022, मतलब हम कह सकते हैं तीन साढ़े तीन साल में यहाँ पे अगर आपको 250% के आसपास के रिटर्न्स मिलते हैं, सिर्फ आपको एक ही काम करना था, इन्वेस्ट करके होल्ड करना था। हाँ, अगर आप डेली बेसिस का प्लस माइनस अगर देखते रहोगे तो प्लस में तो हर कोई टिक जाता है, माइनस के बदौलत हम लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और निकल जाते हैं। और ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर यहाँ पे रहेंगे, रिटेल इन्वेस्टर रहेंगे जो आज के दिन में यहाँ पे RVNL को बेचकर यहाँ पे पछताते होंगे। सो उन्होंने ये लेसन लेना है। ये सारी बातें सिर्फ इस स्टॉक की नहीं है, हर एक अच्छे स्टॉक के साथ यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर के साथ होती है। वो रोज़ यहाँ पे उन स्टॉक्स को चेक करता रहता है, प्लस माइनस प्लस माइनस, ना कि वो बिजनेस मॉडल को देखता है, ना तो उसको समझता है, एंड बाद में वो पछतावा करता है। देखिए RVNL भी आज इतना भाग रहा है ना, अच्छा कितना एक एक महीने में सत्तर परसेंट, छः महीने में एक सौ सत्रह परसेंट, कोई बात नहीं, ये नीचे यहाँ पे आ जाएगा। हर कोई स्टॉक कभी ना कभी तो नीचे आता है। एंड मैंने आप लोगों को एक साइकोलॉजी भी सिखाई है जो कि आपको कोई नहीं सिखाता। कौन सी चीज़, कि ये कितने रिटर्न है। अगर आपने पहले से निवेश किया होगा तो आप बोलोगे सर ये 240% के रिटर्न है, ऐसा मत मानना, इसको पकड़ लेना 120% के रिटर्न, मतलब 50% कट पकड़ कर चलने का, ऐसा ही पकड़ लेना कि 120% के आपके रिटर्न है। अगर आप लोग शुरुआत से होंगे तो जो भी रहता है ना एग्जैक्टली उसको टॉप लेवल का मत पकड़ ले, वरना क्या हो जाएगा पता है, ये 240 का अगर ये 230 भी हो गया ना तो फिर आपको बुरा फील हो जाएगा। बट ऐसा ही पकड़ मतलब पकड़ कर चलना पड़ता है। जब मैंने शुरुआत में भी आपको ये फॉर्मूला बताया था, जब यहाँ पे पहली बार ये स्टॉक डबल हुआ था 100% के रिटर्न्स दिए थे 38 39 पे, तभी मैंने आपको बताया था कि ये 100% नहीं 50% पकड़ कर चल लेना। जब ये 200 250 का हो जाएगा तब आप 100 120% पकड़ लेना। ये एक साइकोलॉजी रहती है। अगर आपको वाकई में लंबी अवधि की पारी खेलनी होती है तो अगर आप इस रिटर्न से खुश हो तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट बुक करके आगे यहाँ पे बढ़ सकते हो। बट अगर आप जेन्युइनली सोचते हो कि नहीं रेलवेज का बिजनेस बहुत अच्छा करेगा, ये कंपनी अच्छी करेगी, तो इस सिचुएशन में आप लोगों को इसके साथ ऐसे ही डील करना पड़ता है। वरना थोड़ा सा नीचे आएगा ना, 200% तक नीचे आ गया ना, तो फिर हम लोग निकल जाएंगे। तो इस प्रकार से थोड़ा सा साइकोलॉजिकली आप लोगों ने खुद को ट्रेन करना होता है, वो एक्सपीरियंस से ही आप गेन कर सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे IRFC।
अल्टीमेटली आप देख सकते हो ये भी स्टॉक जाग गया। एंड ये हमेशा हर हर किसी स्टॉक के साथ, अच्छे स्टॉक के साथ ऐसा ही होता है। 230 दिन ये सो रहा था, उसके बाद 20 दिन अभी तेज़ी आ रहा है। तो अभी बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे आज के दिन में निवेश करके रखा होगा। अगर आपको ये चेक करना है ना तो कैसे चेक करने का, अभी नेक्स्ट क्वार्टर थ्री के जब शेयर होल्डिंग पैटर्न आएंगे ना, उसको चेक कर लेना। आपको पब्लिक शेयर होल्डिंग में IRFC या फिर RVNL में हिस्सेदारी बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। ये वो चीज़ जताती है कि ट्रेन जब प्लेटफॉर्म के ऊपर खड़ी थी, कोई भी उसमें एंटर करने के लिए रेडी नहीं था, बट जैसे ट्रेन भागना शुरू कर दिया तो हर कोई उसमें एंट्री करने की बात यहाँ पे कर रहा था। तो ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाएगी कि, कि 99% लोग कि Stock Market से पैसा नहीं कमा पाते, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में मतलब भागते हुए ट्रेन को पकड़ना, भागते हुए शेयर में चढ़ना, ये एक बहुत ही रिस्की बात यहाँ पे होती है। एंड ऐसे स्टॉक कभी अगर नीचे वापस यहाँ पे आ गए तो फिर वो बाद में पछतावा करके लॉस में बेच देते हैं। सो बिजनेस के हिसाब से बात करें तो IRFC एक मोनोपोली टाइप का बिजनेस है, आप सभी लोगों को पता है। एंड एक छोटे साइज की, छोटे साइज मतलब अमाउंट के हिसाब से मैं बात करूँ, एक पेनी स्टॉक से तो बेहतर ही देखने को मिलता है। ये भी बीस रुपये के नीचे था एंड अल्टीमेटली जिन्होंने होल्ड किया था आईपीओ से लेकर अभी तक, तो उनको भी 24% के रिटर्न्स, मतलब पेशेंस की ये जो जितने भी ये रिवॉर्ड्स हैं ना दोस्तों, ये रिवॉर्ड्स ये सिर्फ पेशेंस का रिवॉर्ड है आपको, जिन्होंने होल्ड किया था उनको ये रिवॉर्ड यहाँ पे मिल रहा है। तो ये सारी बातें आप लोगों ने अच्छी तरीके से स्टडी यहाँ पे करनी होती है। नेक्स्ट बात करेंगे IRCON इंटरनेशनल की, ठीक है, यहाँ पे प्लस माइनस होता रहता है, थोड़ा सा तीन साढ़े तीन परसेंट नीचे आया, चलता रहता है। यहाँ पे ओवरऑल रिटर्न छः छः महीने के पचास परसेंट है। सिमिलर वे RailTel की बात करें, यहाँ पे भी तीन सवा तीन परसेंट मतलब चलता है। ये सारी चीज़ें आप तेज़ी दिखाओगे तो मंदी भी आएगी। एंड जो हमेशा का सवाल रहता है कि IRCTC सर कब भागेगा, तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है, IRCTC भी भागा हुआ स्टॉक है। अगर आप चेक करोगे यहाँ पे भी लोगों के जो रिटर्न है तीन सौ साढ़े तीन सौ परसेंट के रिटर्न है। शायद से आपने अभी इधर यहाँ पे निवेश करके रखा हुआ है तो होल्ड कीजिए। यहाँ पे आप एंटर कर रहे हो और ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि इतना सब लोगों ने होल्ड किया है वो रिटर्न्स आपको इधर इमीडिएटली मिल जाए, ये तो बिल्कुल भी होने वाला नहीं है। आपको पेशेंस दिखाना पड़ेगा। जब यहाँ पे लोग जब लिटरली रो रहे थे कि IRCTC भाग ही नहीं रहा है, वो आज इस सिचुएशन में एंजॉय कर रहे हैं। आप उनको जाके बोलोगे कि हमें रिटर्न्स चाहिए, आपने यहाँ पे निवेश किया होगा, तो वो भी बोलेंगे कि हमने भी ये सिचुएशन फेस की है, आप भी होल्ड कीजिए, आपको भी रिटर्न्स मिलेंगे। तो ये सारी बातें बिल्कुल आपको समझ में यहाँ पे आनी चाहिए, तभी जाके पैसा यहाँ पे बनेगा। कब भागेगा ना ये किसी को पता नहीं होता है। सो इतना ही कहना चाहूँगा, IRCTC के भी टाइम आएंगे, अच्छे खासे रिटर्न्स बनेंगे। BCG की बात करेंगे तो आज के दिन यहाँ पे भागा है, बट ये थोड़ा सा ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक मुझे लगता है, संभाल कर रहना चाहिए, बस ऐसा ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों IEX। IEX से रिलेटेड मैंने कल बताया था कि यहाँ पे 25 तारीख, अभी कल मतलब मैं येस्टरडे की बात कर रहा हूँ, एंड नेक्स्ट जो कल मैं बोल रहा हूँ मतलब देखिए सर कि टुमारो की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, तो कल यहाँ पे बायबैक से रिलेटेड फैसला आने वाला है। एंड आज आप देख सकते हैं अचानक हम लोग को आखिरी क्षण के ऊपर यहाँ पे अच्छी तेजी देखने को भी यहाँ पे मिली है। ओवरऑल मार्केट में भी वैसी तेजी थी, बट बायबैक से पहले साढ़े तीन परसेंट की तेजी देखने को यहाँ पे मिली है। तो शायद से आप मानकर चल सकते हो कि बायबैक की पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे आ जाए। एंड कौन सा टाइप का बायबैक आता है वो भी इंपॉर्टेंट है, ओपन या फिर टेंडर। टेंडर वाले को थोड़ा सा बाजार क्या कर सकता है, ज़्यादा यहाँ पे अप्रिशिएट कर सकता है, राइट। तो ये तो if but वाली बात है, कल इसके ऊपर आप फोकस रख सकते हो। एंड आखिरी स्टॉक की अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो वो है WIPRO. WIPRO से रिलेटेड सर अभी पीएनबी परिवार की अगर हम लोग बात करें, उन्होंने 48 लाख के शेयर्स बेचे। देखिए शेयर्स बेचेंगे तो सामने वाले किसी ने तो खरीदा भी तो है, ब्लॉक डील बल्क डील के चलते। एंड जैसे मैंने आपको बताया था, इससे चलते आपने डिसअपॉइंट नहीं होना है, क्योंकि जो उन्होंने बाय किया है शेयर वो उसी फेयर वैल्यू पे बाय किया है, कोई बड़े डिस्काउंट के ऊपर बाय नहीं किया है। तो इस एक फैक्टर के चलते आप लोगों ने डरने की जरूरत नहीं है, आप ज़रूर इसके चलते कोई भी WIPRO में मतलब आप डर के मारे एग्जिट करने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। सो शेयर्स जो चेंजेस इन हैंड होता रहता है वो चलता रहता है, सिर्फ हमें वो देखना होता है कि कौन से प्राइस के ऊपर हुआ है, राइट। सो यहाँ पे बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं। जो भी 48 लाख शेयर्स यहाँ पे बेचे गए थे लगभग 186 करोड़ के आसपास, जो प्राइस था वो बिल्कुल फेयर वैल्यू के ऊपर यहाँ पे ट्रांसफर हुए थे। सो आशा करता हूँ जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारी मैंने कवर कर ली। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड यहाँ पे कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।